लीवर खराब होने से पहले देते हैं ये 5 संकेत, पता नहीं तो घातक। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से आपके अपने चैनल Prabir Das vlog पर। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि लक्ष्मी माता का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को अवश्य दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो आइए जानते हैं, लीवर आपके शरीर के सबसे महत्वपूर्ण अंगों में से एक है। क्या आप जानते हैं क्यों? क्योंकि यह पित्त स्रावित करता है जो आपके शरीर से अपशिष्ट उत्पादों को बाहर निकालता है। इसके अलावा ये वसायुक्त खाद्य पदार्थों के टूटने में भी मदद करता है। गतिहीन जीवनशैली और खराब खान पान की आदतों के कारण लीवर का खराब होना काफी आम है। शुरुआती चरणों में दवाओं और जीवनशैली में बदलाव करके इसका इलाज किया जा सकता है। हालांकि अगर स्थिति गंभीर हो जाती है तो आपका लीवर पूरी तरह से खराब हो सकता है और लीवर ट्रांसप्लांट की आवश्यकता हो सकती है। अगर आप इन जटिलताओं से बचना चाहते हैं तो लीवर खराब होने के निम्नलिखित चेतावनी संकेतों को नजरअंदाज न करें। नंबर 1, शरीर में तरल की अधिकता। पेट में द्रव प्रतिधारण को जलोदर के रूप में भी जाना जाता है और यह सिरोसिस नामक स्थिति के कारण होता है। सिरोसिस लीवर के ऊतकों में निशान है जो पुरानी शराब की लत और हेपेटाइटिस जैसी स्थितियों के कारण होता है। लीवर के अनुचित कामकाज और आपके लीवर पोर्टल शिरा में रक्त ले जाने वाली नस में उच्च रक्तचाप के कारण तरल पदार्थ नस से पेट में रिसता है और जलोदर का कारण बनता है। जलोदर से आपके शरीर का वजन बढ़ जाएगा और आपके पेट का आकार भी बढ़ जाएगा। इसके अलावा आपको निम्नलिखित लक्षण भी दिखाई देंगे। 1. सांस लेने में तकलीफ। 2. टखने की सूजन। 3. पीठ दर्द। 4. सूजन। 5. पेट में दर्द। 6. अपच। 7. भूख में कमी। 8. कब्ज। नंबर 2, पीलिया। पीलिया या आंखों और मूत्र का पीला रंग होना आपके रक्त में बिलीरुबिन के उच्च स्तर के कारण होने वाला लक्षण है, जिसके परिणामस्वरूप निम्नलिखित लक्षण दिखाई देते हैं। 1. बुखार। 2. पेट में दर्द। 3. ठंड लगना। 4. त्वचा और आंखों के सफेद हिस्से का पीला पड़ना। 5. मूत्र का काला पड़ना। 6. मिट्टी के रंग का मल। नंबर 3, चोट। आपका यकृत थक्के बनाने वाले प्रोटीन के निर्माण के लिए जिम्मेदार होता है, लेकिन यकृत क्षति के मामले में आपको सामान्य से अधिक आसानी से चोट लगने और खून बहने की समस्या होती है। नंबर 4, मतली और भूख न लगना। जैसे ही आपके शरीर में विषाक्त पदार्थ जमा होने लगते हैं, आपको मतली महसूस होने लगती है और जैसे जैसे स्थिति बिगड़ती जाती है, भूख कम लगने लगती है और वजन घटने लगता है।
नंबर 5, पेट में दर्द और सूजन। आपका liver पेट के दाहिने ऊपरी हिस्से में स्थित होता है। liver में सूजन के कारण आपको उस हिस्से में हल्का दर्द महसूस होता है। हालांकि अगर द्रव प्रतिधारण है तो ये सामान्यीकृत पेट दर्द का कारण बन सकता है। यदि आपको ये लक्षण दिखे तो क्या करें? चिकित्सीय सहायता लें और अपने चिकित्सक से परामर्श करें, क्योंकि वह आपको लिवर फंक्शन टेस्ट LFT कराने का सुझाव देगा और liver रोग की अवस्था के आधार पर आपको उपचार प्रदान करेगा। इसके अलावा अपने liver को स्वस्थ रखने के लिए अपनी जीवनशैली में बदलाव करें। नीचे कुछ सुझाव दिए गए हैं जो आपके liver को स्वस्थ रख सकते हैं। 1. liver को स्वस्थ रखने के लिए स्वस्थ आहार खाएं। 2. स्वस्थ वजन बनाए रखें। 3. नियमित रूप से व्यायाम करें। 4. शराब के सेवन से बचें। 5. अपने शरीर को हाइड्रेट रखें। 6. वैकल्पिक दवाओं से बचें। 7. दवाओं के अत्यधिक उपयोग से बचें। 8. नियमित अंतराल पर लिवर फंक्शन टेस्ट करवाएं। इस वीडियो में दी गई जानकारियों पर हम दावा नहीं करते कि ये पूर्णतया सत्य है और सटीक है। इन्हें अपनाने से पहले संबंधित क्षेत्र के विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। धन्यवाद।